Best phone under 15000। अब एक चीज है, देखो 15000 एक ऐसा बजट है जिसमें हमें फोन की ढेर ऑप्शंस मिलती हैं, लेकिन हाई स्पेक्स वाले एकदम ही बढ़िया फोन बहुत कम है। एक ऐसा फोन जिसका प्रोसेसर एकदम कमाल का हो, कैमरा बहुत ही बढ़िया होना चाहिए, बैटरी यानी कि लंबा बैटरी बैकअप होना बहुत जरूरी है। एंड इस टाइम पे फोर जी फोन लेने का कोई मतलब ही नहीं है, तो फोन फाइव जी तो पक्का होना चाहिए। तो आज की इस बहुत ही स्पेशल वीडियो में सिर्फ पांच फोन्स के बारे में बात करूंगा जिसमें आपको ये सब कुछ मिलेगा। Okay, so without further ado let's check out the best phone under 15000 rupees. तो अपनी लिस्ट का जो सबसे पहला फोन है that is from iQOO, iQOO Z6 Lite 5G edition. इसका जो प्राइस है that is around 15000 rupees. 6.68 inches की full HD plus IPS LCD display, 2400 by 1080 pixels, 120 hertz का रिफ्रेश रेट है, 240 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है, panda glass protection, 2.5D flat frame design के साथ आता है with anti glass finish. Snapdragon 4 generation 16 nm based processor है जिसका अंतुतु स्कोर अराउंड 3,84,000 के करीब है। Six GB one twenty eight GB वाला वेरिएंट है ये, hybrid SIM slot, back side पे डुअल कैमरा सेटअप मिल जाता है, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस दिया गया है। अब इसका जो फ्रंट सेल्फी कैमरा वो हमें ड्रॉप नॉच स्टाइल में मिल जाता है एट मेगापिक्सल का। इसके फ्रंट एंड मेन कैमरा दोनों से हम फुल एचडी वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं at thirty F P S. Five G phone है, फाइव जी के दो बैंड्स को सपोर्ट करता है, फाइव थाउजेंड एम एच की battery capacity, USB type A to C, eighteen watts की चार्जिंग को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। अडेप्टर हमें फोन के साथ नहीं मिलता, इस चीज का आपने ध्यान रखना है। From zero to one hundred percent इसकी जो बैटरी है वो डेढ़ घंटे के अंदर चार्ज हो जाती है। एंड्रॉइड ट्वेल्व दिया गया out of the box, ninety point one percent screen to body ratio है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, दो सालों की सॉफ्टवेयर अपडेट एंड तीन सालों की सिक्योरिटी पैच अपडेट मिल जाती है फोन में। देखा जाए तो एकदम ही बढ़िया स्मार्टफोन है, आपको इसे जरूर कंसिडर करना चाहिए। अगला स्मार्टफोन है सैमसंग का सैमसंग गैलेक्सी M33। ये जो फोन है ना, ये इस बजट का one of the most selling smartphone है। इसका जो प्राइस है वो अराउंड पंद्रह हजार रुपए से एक दो हजार रुपए ज्यादा है, लेकिन टोटली वर्थ इट स्मार्टफोन है। एंड सैमसंग के फोन की अपनी एक ब्रांड वैल्यू भी है। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full HD plus TFT display है, ten eighty by twenty four hundred pixels, protected by Gorilla Glass five, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट दिया गया है। एक्सिनोस ट्वेल्व एटी प्रोसेसर है which is a five N M based processor, six GB plus six GB virtual, one twenty eight GB storage, dual SIM slot plus SD card. Quad camera setup दिया गया फोन में, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, फाइव मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर प्लस टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाता हमें फोन में। एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया गया फोन में। फाइव जी फोन है, बारह बैंड्स को सपोर्ट करता है। एंड ये जो फोन है इसमें हमें जो बैटरी बैकअप मिलता है ना, that is quite impressive. Six thousand M H की बैटरी कैपेसिटी मिल जाती है। अडेप्टर हमें फोन के साथ नहीं मिलता। वन you आई फोर दिया गया based on Android twelve and इसका जो अंतुतु स्कोर है that is around three lakh ninety seven thousand के करीब। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, फेस अनलॉक है, वॉइस फोकस फीचर दिया गया फॉर क्रिस्टल क्लियर कॉलिंग, दो सालों की सॉफ्टवेयर अपडेट एंड चार सालों की सिक्योरिटी पैच अपडेट मिल जाती है हमें फोन में। देखो सैमसंग का फोन है, one of the most selling smartphone है अंडर दिस प्राइस रेंज, बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन है, आपको इसे जरूर कंसिडर करना चाहिए। एंड इसका जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा।
अगला फोन है मोटोरोला का Motorola G sixty two five G phone. इसका जो प्राइस है that is around sixteen thousand rupees. Six point five inches की full H D plus I P S display है, twenty four hundred by ten eighty pixels, one twenty hertz का रिफ्रेश रेट है, टू फोर्टी हर्ट्स का touch sampling rate, panda glass की प्रोटेक्शन हमें इस फोन में भी मिल जाती है। छह सौ निट्स की ब्राइटनेस है, क्वालकॉम का प्रोसेसर है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 जिसका अंतुतु स्कोर अराउंड चार लाख के करीब है। Six G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है ये, hybrid SIM slot, fifty megapixel का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाता है हमें फोन में। प्लस इसका जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है that is of sixteen megapixel. अब इसका जो मेन कैमरा है उससे हम ten eighty P at thirty and sixty F P S record कर सकते हैं। प्लस इसका जो सेल्फी कैमरा उससे हम ten eighty P at thirty F P S record कर सकते हैं। फाइव जी फोन है, बारह बैंड्स को सपोर्ट करता है, पांच हजार एम एच की बैटरी कैपेसिटी है, U S B type C, twenty watt का चार्जर हमें फोन के साथ ही मिल जाता है। From zero to one hundred percent इसकी जो बैटरी है वो अराउंड दो घंटे में चार्ज हो जाती है। एंड्रॉइड ट्वेल्व दिया गया out of the box, secondary mic मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, I P fifty two rating, एक सालों की ओएस अपडेट प्लस तीन सालों की सिक्योरिटी अपडेट मिल जाती है हमें फोन में। देखो ये जो फोन है ना उसकी पिक्चर क्वालिटी एकदम ही बढ़िया है, तो आप में से जिसे भी ज्यादा फोटोज क्लिक करनी अच्छी लगती है तो आपने मोटोरोला जी सिक्सटी टू को जरूर कंसिडर करना है। Infinix Note 12 5G phone चौदह हजार रुपए इसका करंट प्राइस है। 6.7 इंचेस की full H D plus AMOLED display मिल जाती है, twenty four hundred by ten eighty pixels, सात सौ निट्स की पीक ब्राइटनेस है, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन के साथ आता है फोन, सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, वन एटी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, मीडियाटेक एट हंड्रेड टेन प्रोसेसर है which is a six N M based processor, six G B sixty four G B वाला वेरिएंट है, dual SIM slot, S D card, triple camera setup on the back, fifty megapixel का मेन कैमरा, टू मेगापिक्सल का depth plus A I lens. Water drop notch में सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा दिया गया फोन में एंड इसका जो मेन एंड सेल्फी कैमरा उससे हम fourteen forty P at thirty F P S record कर सकते हैं। फाइव जी के बारह बैंड्स की सपोर्ट, फाइव थाउजेंड एम एच की battery capacity, U S B type C, thirty three watts का चार्जर हमें फोन के साथ ही मिल जाता है। डेढ़ घंटे के अंदर फुल बैटरी चार्ज हो जाती है from zero to one hundred percent. Android twelve दिया गया out of the box, side mounted fingerprint sensor के साथ ही लिक्विड कूलिंग चैम्बर की सपोर्ट मिल जाती है हमें फोन में। बढ़िया फोन है, जरूर कंसिडर कर सकते हो। लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। And now the best phone under fifteen thousand rupees is Samsung Galaxy F twenty three five G phone. अब इसकी प्राइसिंग में थोड़ा सा फर्क है। देखो अमेज़न पे हमें ये फोन मिल रहा है पंद्रह हजार आठ सौ रुपए में, लेकिन फ्लिपकार्ट के ऊपर इस सेम फोन का जो प्राइस है that is around seventeen thousand rupees. तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है, कोई भी फोन लेना हो तो दोनों वेबसाइट पे आपने फोन की प्राइसिंग को जरूर चेक करना है। सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus display, twenty four zero eight by ten eighty pixels, one twenty hertz का अडेप्टिव रिफ्रेश रेट है, गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन के साथ। क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर है which is a five G processor, six G B plus four G B virtual, one twenty eight G B storage, dual nano SIM, dedicated S D card मिल जाता है हमें फोन में। ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन कैमरा, एट मेगापिक्सल का ultra wide plus two megapixel का मैक्रो लेंस है। वाटर ड्रॉप नॉच में एट मेगापिक्सल का फ्रंट सेल्फी कैमरा है। अब इसका जो मेन कैमरा उससे हम फोर के वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड दूसरा कोई भी फोन नहीं है इन दिस प्राइस रेंज जिससे हम फोर के वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकें। So it's a huge plus point. Four K thirty F P S main camera से, ten eighty P at thirty F P S main camera से एंड इसका जो सेल्फी कैमरा उससे भी हम ten eighty P at thirty F P S record कर सकते हैं। फाइव जी के बारह बैंड्स को सपोर्ट करता है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी कैपेसिटी है, U S B type C to C, twenty five watts तक की चार्जिंग को ये स्मार्टफोन सपोर्ट करता है। लेकिन एक चीज है कि अडेप्टर हमें फोन के साथ नहीं मिलता। Auto data switching, side mounted fingerprint sensor, secondary mic for noise cancellation, दो सालों की ओएस अपडेट प्लस चार सालों की सिक्योरिटी अपडेट मिल जाती है हमें फोन में। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड फोन है। अगर आपने पंद्रह हजार रुपए इन्वेस्ट करने हैं आप इस फोन को जरूर जरूर कंसिडर करो। एंड इसका भी जो बेस्ट बाय लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। सो yeah these are the best phones under fifteen thousand rupees in 2022। अभी आपने एक चीज करनी है कि इन पांचों में से आपको सबसे बढ़िया फोन कौन सा लगा वो मुझे आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना है। अगली वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहिए वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। That's all for this video guys. Video अगर आपको बढ़िया लगी हो तो प्लीज यार इसे लाइक एंड शेयर करें। Don't forget to subscribe to our channel guys. Thanks for watching the video. Peace out.